हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों टेक्नो की तरफ से एक नया बजट स्मार्टफोन जो आपको मिल जाता है काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस के अंदर, टेक्नो का स्पार्क गो 2023। तो नए साल में दोस्तों टेक्नो की तरफ से ये है एक बजट स्मार्टफोन जो कि एक नया फ़ोन है जो आपको मिल जाता है काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस में। इसमें सबसे बड़ी खूबी यही है, इसका प्राइस जो है वो आपको बहुत ही कम देखने को मिलता है। बॉक्स पे जो भी रेट है, लेकिन दोस्तों ये आपको मिल जाएगा ऑनलाइन सात हज़ार के आसपास। हालांकि बॉक्स पे जो रेट है वो है आठ हज़ार तीन सौ, तो सात हज़ार इसका प्राइस है दोस्तों, जो काफ़ी कम है। आजकल इतने बजट में बहुत ही कम फ़ोन्स लॉन्च होते हैं। चलिए देखते हैं दोस्तों स्पार्क गो 2023 में आपको सात हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है, इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल है, बारह महीने की वारंटी मिल जाती है, कवर भी है बॉक्स के अंदर ट्रांसपेरेंट, और इसी के साथ दोस्तों इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी। ज़्यादातर फ़ोन्स में दोस्तों आपको USB to micro USB cable ही देखने को मिलती है, और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि दोस्तों ये सिंपल टेन what का चार्जर है। तो चार्जर आपको नॉर्मल मिल जाता है इसके साथ दस वॉट का। अब बॉक्स के जो कंटेंट्स है दोस्तों, फिर भी रेट के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल है जो बहुत सारे फ़ोन्स के साथ इस बजट में देखने को नहीं मिलती। चार्जर भी बिल्ड क्वालिटी में सही है, इसी के साथ नॉर्मल स्पीड मिल जाती है, कवर भी है। अब चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो देखने में तो ये फ़ोन बिल्कुल भी नहीं लगता कि इसका प्राइस जो है वो सेवन थाउजेंड है, सात हज़ार का बिल्कुल भी नहीं लगता ये फ़ोन, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन दिया गया है लुक वाइज वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको टेक्नो स्पार्क की ब्रांडिंग दी गई है, कुछ इस तरीके से डायमंड कट में डिज़ाइन मिलता है। कैमरे का मॉड्यूल दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही बड़े बड़े आपको कुछ इस तरीके से डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। कैमरे का डिज़ाइन जो कि बिल्कुल आईफोन 14 प्रो मैक्स अगर आप खरीद लेंगे डेढ़ लाख का, वो भी फेल है, उसका साइज़ भी छोटा पड़ जाएगा इसके सामने। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इसका डिज़ाइन आपको मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है दोस्तों आपको कैमरे के मॉड्यूल के अंदर दिया गया है, जो है इसका मतलब ऐसा लग रहा है तीसरा कैमरा है, तो कुछ इस तरीके से पैटर्न है। तो यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। इस बजट के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसके अंदर आपको मिल जाता है। उसी के ठीक ऊपर आपको दी गई है फ्लैश लाइट। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो स्क्रैचेस वगैरह इस पर एकदम नहीं आएंगे। डिज़ाइन की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और इसका कलर वगैरह भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले दी गई है वो मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ के आसपास, तो साढ़े छः इंच के आसपास इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है, हल्की सी और बड़ी है उससे भी। तो दोस्तों ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और I P S H D plus display दी गई है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है उसको चेक कर लेते हैं। बाकी दोस्तों ये फ़ोन आपको दूसरे कलर में भी देखने को मिलता है, तो कुछ इस तरीके से आप इसका ये वाला कलर भी देख सकते हैं। हालांकि जो है इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में इन दोनों कलर में लेफ्ट वाला ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाती है। यूज़र इंटरफेस आपको ऐसा दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी।
दोस्तों इसके अंदर आपको थोड़ी एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस मिलती हैं तो उनको जो है आप अनइंस्टॉल कर दिएगा तो मेमोरी भी आपको थोड़ी जो है फ्री मिल जाएगी। तो थोड़ी एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस है इसके अंदर, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है, आप ऊपर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाएंगी। 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट तो इसके अंदर आपको नहीं दिया गया, नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। बाकी नॉर्मल यूज़ के अंदर दोस्तों ऐसा कोई लैग फील नहीं हो रहा कि हैंग हो रहा हो बहुत ज़्यादा फ़ोन, तो ये चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। तो दोस्तों एजिस बेजल्स आपको नॉर्मल दिए गए हैं, डिज़ाइन मिल जाता है दोस्तों नॉच वाला, पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन होता तो और बढ़िया रहता है, लेकिन ज़्यादातर फ़ोन्स में दोस्तों आजकल दस हज़ार में भी पंच होल कैमरा ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता, तो ये चीज़ ठीक है। कलर्स वगैरह भी आपको बढ़िया दिए गए हैं, नॉर्मल ब्राइटनेस मिल जाती है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। और ये एक फोर जी फ़ोन है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो type C port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है इस तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है दोस्तों, तो ये बटन्स आपको कुछ इस तरीके से मिल जाते हैं। ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज कितनी दी गई है उसको चेकआउट कर लेते हैं। तो इसके अंदर दोस्तों आपको दी गई है सात हज़ार में तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो थ्री जी बी रैम मिल जाती है इसके अंदर, thirty two G B internal storage दी गई है। तो रैम और स्टोरेज भी वैसे दोस्तों रेट के हिसाब से आपको बढ़िया ही मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको मिल जाता है बैक साइड पर, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। ज़्यादातर फ़ोन्स के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर इस बजट के अंदर देखने को नहीं मिलता, कम से कम आठ साढ़े आठ हज़ार के प्राइस पॉइंट पर देखने को मिलता है। इसी के साथ दोस्तों एंड्रॉइड का वर्जन चेक कर लेते हैं, इसके अंदर आपको कौन सा दिया गया है। तो इसके अंदर आपको एंड्रॉइड 12 मिल जाता है। उम्मीद करते हैं इसके अंदर आपको 13 का भी अपडेट जल्दी देखने को मिल जाए, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। इसी के साथ दोस्तों चलिए इसको रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगाता है ये रीस्टार्ट होने में और परफॉर्मेंस आपको कैसी देखने को मिलती है डे टू डे यूज़ के अंदर। अब बात करें दोस्तों इसकी बैटरी के बारे में, तो बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। तो बैटरी बैकअप इसके अंदर दोस्तों आपको अच्छा मिल जाएगा, ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बैटरी बैकअप को लेकर आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी, नॉर्मल यूज़ के अंदर तो और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जो बहुत सारे लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है जिनका बजट कम है लेकिन बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए, तो ये काफ़ी बढ़िया रहेगा। बाकी दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में, तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी एवरेज दिया गया है मीडियाटेक का ए ट्वेंटी टू। अब देखिए दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो उसके अंदर तो आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप दोस्तों जैसे आपको परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह आपको ज़्यादा खेलने हैं, तो इसके अंदर आपको दिक्कत होगी। इसके अंदर आपको इतना बढ़िया भी प्रोसेसर नहीं दिया गया है, तो ये चीज़ आपको एवरेज देखने को मिलती है इसके अंदर। तो दोस्तों अगर आपका बजट कम है और परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, ऐसा फ़ोन आप जो है थो-, थोड़ा सोच रहे हैं ख़रीदने की, तो ये चीज़ इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। तो थोड़ा सा दोस्तों आप जो है डिसअपॉइंट हो जाएंगे इस फ़ोन को लेकर इस चीज़ में। तो ये चीज़ आपको नॉर्मली मिलती है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, डे टू डे यूज़ में दोस्तों आपको यूज़ करना है, मतलब व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह यूज़ कर लिया आपको, तो, तो, तो इसके अंदर तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। बाकी रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर आप देख सकते हैं थोड़ा इतना टाइम लग गया इसके अंदर, तो वैसे भी आपको इतनी ज़्यादा खास भी स्पीड देखने को नहीं मिलती है ना, बहुत ज़्यादा स्लो है, नॉर्मल आपको मिलती है। तो आप इस चीज़ का ख्याल रखिए। अगर, अगर आपकी जो है बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन है इस चीज़ को लेकर के आपको परफॉर्मेंस फ़ोन के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए, स्पीड बढ़िया चाहिए, तो इसके अंदर आपको जो है दिक्कत लगेगी, क्योंकि इतना बढ़िया प्रोसेसर इसके अंदर आपको नहीं दिया गया।
अब रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर भी दोस्तों मैंने आपको बिल्कुल लाइव दिखा दिया, बिल्कुल भी मैंने वीडियो को कट नहीं किया ताकि आपको बिल्कुल एक्चुअल जो है टाइम पता लग जाए इसने कितना टाइम लिया रीस्टार्ट होने में। और यहाँ पे जो है अभी भी एप्लीकेशंस लोड हो रही हैं, तो कुछ इस तरीके से आपको स्पीड देखने को मिलती है। चलिए मैं कुछ एप्लीकेशंस और ओपन करके दिखाता हूँ आपको, स्पीड का और ज़्यादा अंदाज़ा हो जाएगा। सबसे पहले ओपन कर लेते हैं डायलर को और देखते हैं कैसे जो है ओपन होता है, लैग होता है या फिर नहीं। तो डायलर हमने ओपन किया तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है अभी फ़ोन रीस्टार्ट हुआ है, तो नॉर्मली स्पीड देखने को मिल रही है। बाकी दोस्तों डे टू डे यूज़ के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी परफॉर्मेंस में आपको यही कहूँगा, अगर आपको परफॉर्मेंस फ़ोन के अंदर बढ़िया चाहिए तो दोस्तों आप थोड़ा बजट अपना बढ़ा के कम से कम आठ साढ़े आठ हज़ार के बजट में फ़ोन देख लीजिएगा, आपके लिए ज़्यादा बढ़िया ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे इस बजट के अंदर। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको बैक साइड पर जो मेन कैमरा दिया गया है वो मिलता है थर्टीन एम पी तेरह मेगा पिक्सल। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों आपको कैमरे की वो आपको नॉर्मल मिल जाती है। तो दोस्तों अगर आपको कैमरे की वजह से ही फ़ोन ख़रीदना है तो मैं आपसे फिर वही कहूँगा, आप अपना बजट थोड़ा बढ़ा के और दूसरे स्मार्टफोन्स भी चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा, आपको और ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे अगर आपको कैमरा बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से इसके अंदर आपको सही मिल जाता है। तो दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस और दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो तो एवरेज ही है। बाकी डिस्प्ले का साइज़, फिंगरप्रिंट स्कैनर और इसी के साथ दोस्तों बढ़िया बैटरी, रैम और स्टोरेज भी सही दी गई है। डिस्प्ले का डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको सही मिल जाती है। टाइप सी केबल है, चार्जर जो है आपको सही मिल जाता है, कवर भी है बॉक्स के अंदर। ये सारी खूबियाँ जो हैं दोस्तों इसके अंदर काफ़ी बढ़िया हैं। बाकी परफॉर्मेंस को लेकर और कैमरे को लेकर मुझे ये फ़ोन नॉर्मल लगा। फिर भी जो इसकी सबसे बड़ी खूबी जो है वो है इसका प्राइस। अब बहुत सारे लोगों का सात हज़ार से ऊपर बजट नहीं हो पाता, चाहे थोड़ा टाइम भी रुक जाए, थोड़ा और ज़्यादा सेविंग भी कर लें, तो ज़्यादातर लोगों का बजट अगर सात हज़ार तक ही है तो आप इस फ़ोन को जो है कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों, आप इसको ख़रीद सकते हैं नॉर्मल यूज़ के हिसाब से। तो अगर आपका बजट जो है दोस्तों सात हज़ार तक का ही, आप उससे ऊपर नहीं बढ़ सकते, तो आप इस फ़ोन को देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी बढ़िया रहेगा नॉर्मल यूज़ के हिसाब से। बाकी आपको ये कैसा लगा कैसा नहीं कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। टेक्नो का स्पार्क गो 2023 नए साल में दोस्तों आपको टेक्नो की तरफ से ये नया बजट फ़ोन कैसा लगा कैसा नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। वीडियो दोस्तों अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।